स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जो हमारे पास होती है या quadratic equation जो होती है उसके फैक्टर्स या ज़ीरोज़ हम किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दे रखी है जिसको हम quadratic equation भी बोल सकते हैं अगर मैं इसके इक्वल में ज़ीरो रख दूँ। ठीक है, तो इसके अगर मुझे ज़ीरोज़ फाइंड करने हो या फैक्टर फाइंड करने हो तो किस तरीके से फाइंड करेंगे, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो आज हम जो Method अप्लाई करने जा रहे हैं वो है Splitting middle term method. ठीक है, तो Splitting middle term method किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको ये देखना है, यहाँ पर ये जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दे रखा है, ठीक है, तो इसके मुझे फैक्टर फाइंड करने हैं। तो सबसे पहले आपको देखना है कि जो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है वो क्या दे रखा है, थ्री, ठीक है, और लास्ट में जो कांस्टेंट टर्म है वो क्या दे रखी है, टेन। तो इन दोनों को आपको क्या कर लेना है, मल्टीप्लाई कर लेना है। मल्टीप्लाई करने के बाद मेरे पास कितना आ रहा है, थर्टी आ रहा है। अब जो मिडल में टर्म है वो कितनी है, ग्यारह है। अब मुझे क्या करना है, इसके दो ऐसे फैक्टर बताने हैं जिसको मल्टीप्लाई करने पे तो तीस आए और प्लस या माइनस करने पे मेरे पास ग्यारह आ जाए। ठीक है, तो अगर मैं देखूं तो तीस है यहाँ पर, तो पाँच और छः, पाँच छः तीस ही होता है। ठीक है, और पाँच को और छः को मैं प्लस कर दूं तो ग्यारह आ जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास जो इसकी मिडल टर्म है उसको हम स्प्लिट कर देंगे, थ्री एक्स स्क्वायर फर्स्ट वाली टर्म सेम रहेगी। अब ये जो ग्यारह था, इलेवन एक्स था, इसकी जगह हम क्या लिख देंगे, five x plus six x. हमने ग्यारह को स्प्लिट करके लिख दिया five x plus six x, और लास्ट वाली टर्म को भी बिल्कुल सेम रखेंगे। ठीक है, अब हमें करना क्या है, स्टार्टिंग की जो ये दो टर्म है इनमें से कॉमन ले लेना है और लास्ट की दोनों टर्म से कॉमन ले लेना है। स्टार्टिंग की इन दोनों से कॉमन लेंगे तो हमारे पास सिर्फ x common आ रहा है। ठीक है, हमारे पास बचा थ्री, अब x common ले लिया, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो एक x और बचेगा, फिर प्लस फाइव एक्स है यहाँ पर, तो x तो हम कॉमन ले चुके हैं तो हमारे पास सिर्फ फाइव बचेगा, फिर प्लस का सिंबल आएगा। अब सिक्स एक्स प्लस टेन में से कॉमन लेना है तो सिक्स और टेन दोनों किसके टेबल में आते हैं, टू के टेबल में आते हैं, तो टू तो कॉमन आ जाएगा। अब हमारे पास क्या बचेगा, दो को छः से डिवाइड किया तो तीन एक्स बचा, प्लस दस से किया तो पाँच बचा। ठीक है, तो आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि ये जो ब्रैकेट होगा और ये जो ब्रैकेट होगा बिल्कुल सेम ही आएंगे हमेशा। ठीक है, अगर दोनों में साइन का भी डिफरेंस आता है तो आपने कहीं ना कहीं मिस्टेक की है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। तो हमारा पहला फैक्टर हो जाएगा इसका x प्लस टू और दूसरा फैक्टर हो जाएगा थ्री एक्स प्लस फाइव। हमारे पास इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के फैक्टर तो हमें पता लग गए, अगर मुझे अब इसके ज़ीरोज़ निकालने हों, ठीक है, तो क्या करेंगे, ये जो फैक्टर आए थे x प्लस टू और थ्री एक्स प्लस फाइव, ठीक है, अब मुझे इसके क्या करने हैं, ज़ीरोज़ फाइंड करने हैं।
तो इसको हम इक्वल टू ज़ीरो रख देंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो x प्लस टू है वो इक्वल टू ज़ीरो हो गया। यहाँ से अगर मैं x की वैल्यू निकालूँ तो हमारे पास माइनस टू हो जाएगी, ये पहला ज़ीरो हो जाएगा। और दूसरा के लिए मैं दूसरा जो फैक्टर था थ्री एक्स प्लस फाइव, इसको भी इक्वल टू ज़ीरो रख दूंगा। तो यहाँ पर आएगा three x equal to minus five, so x equal to आ गया माइनस फाइव बाय थ्री, ठीक है। तो इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के हमने फैक्टर भी निकालना सीख लिए और उसके ज़ीरोज़ किस तरीके से निकालना है वो भी सीख लिए, ठीक है। तो अब इसको अच्छी तरीके से समझने के लिए एक और एग्जांपल देखते हैं। अब सेकंड हमें दे रखा है यहाँ पर x square plus eleven x plus eighteen, ठीक है। हमें इसके फैक्टर निकालने हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट को जो कि वन है उसको एटीन से कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारे पास एटीन आ गया। अब हमें करना क्या है, एटीन के दो ऐसे फैक्टर निकालने हैं जिसको प्लस या प्लस या माइनस करने पे मिडल टर्म इलेवन हो जाए, ठीक है। तो एटीन के अगर मैं फैक्टर निकालूं, टू से किया नाइन, फिर, फिर नाइन से ही कर देते हैं, तो नौ और दो ग्यारह होते हैं जोड़ने पे और गुना करने पे अठारह होते हैं। तो इसके जो इलेवन एक्स है उसको स्प्लिट कर देंगे two x plus nine x में, और स्टार्टिंग के और लास्ट के जो टर्म है उसको सेम रख देना है, ठीक है। अब स्टार्टिंग के इन दोनों में से कॉमन लेते हैं, सो एक्स कॉमन आ गया और एक्स प्लस टू बचा, ठीक है। अब लास्ट टू टर्म से लेते हैं कॉमन, तो नाइन कॉमन आ जाएगा और एक्स प्लस टू कॉमन बचेगा, ठीक है। तो दोनों ब्रैकेट में सेम आ रहा है, ठीक है। और फिर हमारे पास फर्स्ट हो जाएगा एक्स प्लस नाइन और दूसरा हो जाएगा एक्स प्लस टू। ये हमारे पास दो इसके फैक्टर आ गए हैं। अब ज़ीरोज़ कैसे निकालना है, ज़ीरोज़ के लिए इन दोनों को इक्वल टू ज़ीरो रख देते हैं। तो x प्लस नाइन को इक्वल टू ज़ीरो रखेंगे तो x इक्वल टू आ गया माइनस नाइन, जो कि फर्स्ट ज़ीरो हो गया है। और सेकंड है x प्लस नाइन, इसको x प्लस टू, इसको इक्वल टू ज़ीरो रखेंगे तो सेकंड आ गया ज़ीरो इसका माइनस का टू, ठीक है। तो इस पॉलिनोमियल के हमारे पास दो ज़ीरो आ चुके हैं, माइनस नाइन और माइनस टू, ठीक है। तो अब एक और देख लेते हैं। अब नेक्स्ट है हमारे पास two x square plus x minus six, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट तो टू दे रखा है और कांस्टेंट टर्म है सिक्स, तो दोनों को मल्टीप्लाई करा तो ट्वेल्व आ गया। और मिडल टर्म हमारे पास सिर्फ एक्स है, मतलब कि वन एक्स है, ठीक है। तो हमारे पास जो है ट्वेल्व के फैक्टर होते हैं फोर इंटू थ्री। अब फोर इंटू थ्री तो ट्वेल्व होते हैं और मिडल में हमारे पास वन एक्स है, तो फोर में से थ्री माइनस करूँगा, फोर में से थ्री माइनस किया तो वन आ जाएगा, ठीक है। तो आपको किस तरीके से लिखना है, स्टार्टिंग का सेम रखना है। अब वन एक्स है तो उसको लिख दिया मैंने स्प्लिट करके फोर एक्स माइनस थ्री एक्स और लास्ट का सेम, ठीक है। अब स्टार्टिंग के इन दोनों में से कॉमन लेंगे तो टू और एक्स कॉमन आ रहा है, यहाँ बचेगा एक्स प्लस टू और लास्ट के इन दोनों में से कॉमन लेंगे तो माइनस थ्री कॉमन आएगा, जो बच जाएगा हमारा एक्स प्लस टू, ठीक है। तो फर्स्ट फैक्टर हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री और सेकंड हो जाएगा एक्स प्लस टू, ठीक है। ये हमारे पास दो फैक्टर आ गए हैं इस पॉलिनोमियल के। अब जीरोस के लिए क्या करना है, इसको इक्वल टू जीरो रख देते हैं, तो two x minus three equal to zero, so two x equal to three, x equal to three upon में टू। इसी तरीके से सेकंड फैक्टर जो हमारा था एक्स प्लस टू, इसको ज़ीरो के इक्वल रखा तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा माइनस का टू, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के ज़ीरोज़ को आसानी से फाइंड कर सकते हैं स्प्लिटिंग मिडल टर्म की मदद से। उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.